नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। महाराष्ट्र के 18 जिले कल से हो जाएंगे अनलॉक, मुंबई को करना होगा अभी इंतजार। जी हां दोस्तों, सीएम uddhav thackeray की अध्यक्षता में हुई डिजास्टर मैनेजमेंट की बैठक में महाराष्ट्र के 18 जिलों को अनलॉक करने का बड़ा फैसला लिया गया है। राज्य के जिन जिलों में पॉजिटिविटी रेट 5% से कम है या फिर ऑक्सीजन के बेड 25% से कम ऑक्यूपाइड हैं, ऐसे 18 जिलों में gym, mall, restaurant, salon, theatre, film shooting, शादी समारोह के लिए इजाजत दी गई है। राज्य सरकार ने महाराष्ट्र को 5 लेवल में विभाजित किया है, जिनमें राज्य की राजधानी मुंबई को लेवल 2 में रखा गया है। मुंबई में संक्रमण की दर 5.53% है। हालांकि दोस्तों, 18 जिलों में अनलॉक के बाद भी राज्य सरकार ने दूसरे राज्यों से और दूसरे देशों से आने वालों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट कराना अनिवार्य किया हुआ है। इसमें सरकार ने अभी तक कोई बदलाव नहीं किया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, लंबी चुप्पी के बाद अल्पन बंदोपाध्याय ने केंद्र को दिया नोटिस का जवाब, जो ममता ने कहा वो किया। जी हां दोस्तों, केंद्र और पश्चिम बंगाल के बीच जारी तनातनी की नई कड़ी के किरदार राज्य के पूर्व चीफ सेक्रेटरी अल्पन बंदोपाध्याय ने भारत सरकार को नोटिस का जवाब भेज दिया है। केंद्र सरकार की ओर से 31 मई को अल्पन बंदोपाध्याय को नोटिस भेजा गया था। सूत्रों के अनुसार अल्पन बंदोपाध्याय ने अपने जवाब में कहा है कि उन्होंने वही किया जो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने निर्देश दिया। सूत्रों के अनुसार अल्पन ने समीक्षा बैठक के दिन समय सीमा के साथ चीजों को स्पष्ट करते हुए जवाब दिया। उन्होंने कहा कि वह उस समय मुख्यमंत्री के साथ थे और उत्तर और दक्षिण 24 परगना में हवाई सर्वेक्षण कर रहे थे। वह प्रधानमंत्री से मुलाकात के बाद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की अनुपस्थिति पर दीर्घा गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले महीने साइक्लोन यास के बाद बंगाल में जाकर बैठक की थी, लेकिन अल्पन उस बैठक में नहीं पहुंचे थे। केंद्र सरकार ने कल 3 दिन में उनसे बैठक में शामिल न होने का कारण मांगा था। केंद्र सरकार की ओर से डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के सेक्शन इक्यावन बी का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, नोटिस में अल्पन बंदोपाध्याय से पूछा गया है कि उनके खिलाफ क्यों ना एक्शन लिया जाए, इसका कारण 3 दिनों में बताएं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, bjp नेता का अनोखा बयान, कहा जिन्हें भी महंगाई राष्ट्रीय आपदा लग रही है वे खाना पीना छोड़ दें। जी हां दोस्तों, देश में बढ़ रही महंगाई के खिलाफ छत्तीसगढ़ कांग्रेस 5 जून को एक दिवसीय धरना प्रदर्शन करने जा रही है, जिसकी तैयारियां पूरी करने के बाद प्रदेश कांग्रेस कमेटी की महामंत्री चंद्रशेखर शुक्ला की ओर से ब्लॉक से लेकर जिला और मोर्चा प्रकोष्ठों के प्रमुखों को चिट्ठी लिखकर सुबह 10 से 12 बजे तक अपने अपने घरों के बाहर धरना प्रदर्शन कर फोटो और वीडियो सोशल मीडिया में अपलोड करने को कहा गया है। कांग्रेस के प्रदर्शन और बढ़ती महंगाई पर छत्तीसगढ़ के पूर्व मंत्री और वरिष्ठ bjp विधायक बृजमोहन अग्रवाल ने एक अनोखा बयान दे डाला। दरअसल दोस्तों, मीडिया से बात करते हुए bjp नेता बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि जिन्हें भी महंगाई राष्ट्रीय आपदा लग रही है वे खाना पीना छोड़ सकते हैं।
अन्न का त्याग कर दें, पेट्रोल डीजल का इस्तेमाल बंद कर दें। अगर कांग्रेस और कांग्रेस को वोट देने वाले लोग ही ऐसा करेंगे तो महंगाई कम हो जाएगी। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, bjp के वरिष्ठ नेताओं को इस तरह के बयान देने चाहिए या नहीं? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ड्रग्स कंट्रोलर ने गौतम गंभीर को पाया दवा की जमाखोरी का दोषी, bjp सांसद ने भगत सिंह को लेकर किया यह ट्वीट। दोस्तों दिल्ली सरकार के ड्रग कंट्रोलर ने गुरुवार को हाई कोर्ट से यह बताया कि bjp सांसद गौतम गंभीर के फाउंडेशन ने बिना किसी परमिशन के कोविड की दवाइयों की जमाखोरी और उसका वितरण किया। उन्होंने इसके साथ ही अन्य ऐसे मामलों पर कोर्ट से कार्यवाही करने का अनुरोध किया। जैसे ही दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान यह ब्यौरा सामने आया, उसके कुछ ही समय बाद गौतम गंभीर ने अपने ट्वीट में महान स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह का जिक्र किया। क्रिकेटर से राजनेता बने bjp सांसद गौतम गंभीर अपनी बातों को दृढ़ता से कायम रखा और कहा कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया। उन्होंने कहा कि जनता की भलाई के लिए वह जो कर सकते हैं करते रहेंगे। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि मैं एक आदमी हूं और जो कुछ भी मानव जाति को प्रभावित करता है वह मुझे चिंतित करता है। इसके आगे लिखा सरदार भगत सिंह। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, दिल्ली सरकार के औषधि नियंत्रक ने हाईकोर्ट को बताया कि गौतम गंभीर फाउंडेशन कोविड 19 मरीजों के उपचार में होने वाली दवा फेविफ्लू की अनधिकृत तरीके से जमाखोरी करने, खरीदने और उसका वितरण करने का दोषी पाया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कर्नाटक में फिर बढ़ा लॉकडाउन, 14 जून तक सरकार ने बढ़ाई पाबंदियां। जी हां दोस्तों, कर्नाटक में लॉकडाउन 14 जून तक बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा का कहना है कि लगातार बढ़ते मामले, मृत्यु दर और महामारी से गांव में फैलने को लेकर यह फैसला लिया गया है। सूत्रों का कहना है कि सरकार जिले के अंदर और बाहर की आवाजाही में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं करेगी। रोजाना के जरूरी सामान की खरीद फरोख्त के लिए जो सुबह छह से दस बजे का समय रखा गया है, सरकार उसके बदलाव के मूड में भी नहीं है। हालांकि वक्त को दो बजे तक बढ़ाने का दबाव बना हुआ है। सरकार की तरफ से जारी आदेश के मुताबिक कर्नाटक में अब चौदह जून तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोरोना के बढ़ते मामलों पर काबू पाने के लिए पाबंदियों को बढ़ाया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, स्पुतनिक वी वैक्सीन, सीरम ने स्पुतनिक वी वैक्सीन बनाने के लिए डीसीजीआई से मांगी परमिशन। जी हां दोस्तों, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया आने वाले दिनों में रूस की वैक्सीन स्पुतनिक वी का भी भारत में निर्माण कर सकती है। इसके लिए सीरम इंस्टीट्यूट ने drug controller general of India यानी कि डीसीजीआई से स्पुतनिक वी बनाने के लिए टेस्ट लाइसेंस की अनुमति मांगी है। यह जानकारी न्यूज एजेंसी एएनआई ने अपने सूत्रों से दी है। दरअसल दोस्तों, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका के साथ मिलकर कोविशील्ड बनाने वाले सीरम इंस्टीट्यूट ने टेस्ट एनालिसिस और एग्जामिनेशन के लिए भी आवेदन किया है। स्पुतनिक वी को भारत के ड्रग कंट्रोलर द्वारा आपातकालीन उपयोग के लिए मंजूरी दी गई है। फिलहाल भारत में स्पुतनिक का निर्माण डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी द्वारा किया जा रहा है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, शिवसेना का केंद्र पर हमला। या साइक्लोन तो गया पर बंगाल की खाड़ी में मंडरा रहा है अहंकार का तूफान। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्य सचिव अल्पन बंदोपाध्याय को लेकर केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच चल रही खींचतान के बीच शिवसेना ने बृहस्पतिवार को कहा कि अहंकार का तूफान अब भी बंगाल की खाड़ी में मंडरा रहा है और केंद्र की ओर से राज्यों पर दबाव डालना गलत है। शिवसेना के मुखपत्र सामना में एक संपादकीय में कहा गया है कि केंद्र को राजनीतिक जीत और हार को लेकर वृहद नजरिया अपनाना चाहिए, क्योंकि इसके अभाव में देश की एकता को नुकसान पहुंच सकता है। पार्टी ने यह भी कहा कि पूर्व प्रधानमंत्रियों मनमोहन सिंह, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव और अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में केंद्र और राज्यों के बीच संघर्ष की चिंगारी नहीं भड़कती थी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बुलाई गई बैठक में शामिल न होकर आपदा प्रबंधन कानून का कथित तौर पर उल्लंघन करने के लिए इकतीस मई को बंदोपाध्याय को कारण बताओ नोटिस जारी किया था। शिवसेना ने कहा कि चक्रवात यास आया और चला गया, लेकिन अहंकार का तूफान अब भी बंगाल की खाड़ी पर मंडरा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राज्य के दौरे के दौरान बुलाई चक्रवात समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी तो उपस्थित नहीं रही, बंदोपाध्याय भी शामिल नहीं हुए। उनसे कहा कि केंद्र ने बंदोपाध्याय को प्रतिनियुक्ति पर दिल्ली बुला लिया तो बनर्जी ने उनका इस्तीफा ले लिया और उन्हें अपना मुख्य सलाहकार बना लिया। केंद्र ने अब बंदोपाध्याय को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया और धमकी दी कि अगर इसका जवाब नहीं दिया गया तो मामला दर्ज किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, शिवसेना ने अपने मुखपत्र में कहा कि नौकरशाह बंगाल के अंडर के हैं और वह मुख्यमंत्री के निर्देशों का पालन करने के लिए बाध्य हैं। वह मुख्यमंत्री की बैठक में शामिल नहीं हुए क्योंकि वह उस समय चक्रवात को लेकर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ एक अन्य बैठक में थे। ऐसे झगड़े में वरिष्ठ नौकरशाहों की हालत सैंडविच जैसी हो जाती है। संपादकीय में कहा गया है कि नौकरशाह अपराधी कैसे हो सकता है? अगर वह अपने राज्य के मुख्यमंत्री के निर्देशों का पालन कर रहा है तो अगर वह प्रधानमंत्री की बैठक में शामिल होते तो राज्य सरकार उनके खिलाफ कार्यवाही करती। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बाबा रामदेव के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट पहुंची दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन। अदालत ने कहा महामारी का इलाज खोजने में समय लगाएं। जी हां दोस्तों, एलोपैथी और आयुर्वेद को लेकर चल रहा विवाद अब दिल्ली हाईकोर्ट में पहुंच गया है और दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन डीएमए ने इसको लेकर याचिका दायर की है। डीएमए ने याचिका में बाबा रामदेव के खिलाफ केस दायर कर उन्हें कोरोनिल टैबलेट को लेकर झूठे दावे और गलत बयानबाजी करने से रोकने की अपील की है। याचिका पर सुनवाई करते हुए दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन से कहा कि आप लोगों को कोर्ट का समय बर्बाद करने के बजाय महामारी का इलाज खोजने में समय लगाना चाहिए। इस पर डीएमए ने कोर्ट से कहा कि बाबा रामदेव अपनी दवा को कोविड 19 के इलाज के तौर पर दावा कर रहे हैं। हाईकोर्ट ने कहा कि आपने खुद कहा है कि दावा झूठा है और अगर मान लें कि यह झूठा है तो इस पर संज्ञान मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को लेना है। आप इससे कैसे प्रभावित हो रहे हैं?
आयुर्वेद दवा कोरोनिल के बारे में गलत प्रचार से रामदेव को रोकने के संबंध में दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन की अर्जी पर दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि कोर्ट नहीं बोल सकता कि कोरोनिल कोरोना का इलाज है या नहीं, क्योंकि मेडिकल एक्सपर्ट्स ही इसका पता लगा सकते हैं। वहीं कोर्ट ने यह भी कहा कि बाबा रामदेव गलत भी हो सकते हैं और सही भी हो सकते हैं, हम उन्हें नोटिस दे सकते हैं लेकिन उन्हें रोक नहीं सकते। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस और प्रधानमंत्री मोदी के बीच हुई बातचीत, अमेरिकी नेता ने किया था अनुरोध। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस से फोन पर बात की। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दोनों देशों के शीर्ष नेताओं ने भारत अमेरिका साझेदारी पर चर्चा की। सूत्रों का कहना है कि अमेरिकी उपराष्ट्रपति ने इस बातचीत के लिए अनुरोध किया था। उधर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने ऐलान किया है कि अमेरिका भारत समेत एशिया के कई देशों को 70 लाख कोविड वैक्सीन देगा। एशिया के जिन देशों को टीके मिलेंगे उनमें भारत के अलावा Nepal, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Afghanistan, Maldives, Malaysia, Philippines, Vietnam, Indonesia, Thailand, Laos, Papua New Guinea और ताइवान को भी वैक्सीन उपलब्ध की जाएगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस महामारी के ताजा हालात। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा सत्रह करोड़ सोलह लाख सत्यासी हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या छत्तीस लाख इक्यानवे हजार के पार है। दोस्तों इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित देशों की बात की जाए तो उनमें अमेरिका सबसे ऊपर है। अमेरिका के बाद में India, Brazil, France, Turkey, Russia, United Kingdom, Italy, Argentina, Germany, Spain, Colombia, Iran, Poland आदि का नाम आता है। अब दोस्तों इसके बाद में बात कर लेते हैं क्या है भारत के हालात, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात। दोस्तों भारत में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा दो करोड़ चौरासी लाख इकतालीस हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या तीन लाख सैंतीस हजार के पार है। दोस्तों इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित राज्यों की बात की जाए तो उनमें महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात ऐसे राज्य हैं जो कि इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित हैं और इन तमाम राज्यों में एक्टिव केसों की संख्या पाँच हजार से लेकर पंद्रह से बीस हजार तक है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चीन के पास है असली सूरज से 10 गुना ज्यादा ताकतवर कृत्रिम सूर्य, 16 करोड़ डिग्री सेल्सियस तापमान। दोस्तों चीन के वैज्ञानिकों ने हाल ही में कृत्रिम सूरज बनाने का दावा किया है। डेली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक चीन द्वारा तैयार किया गया सूरज असली सूरज की तुलना में 10 गुना ज्यादा ताकतवर यानी कि प्रकाश देगा।
10 सेकंड में कृत्रिम सूरज का तापमान 16 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाएगा। इसका अर्थ यह है कि प्राकृतिक सूरज की तुलना में गर्मी 10 गुना ज्यादा रहेगी। दोस्तों, खास बात यह है कि यह तापमान करीब 100 सेकंड तक कायम भी रहा। शेंजेन स्थित दक्षिणी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के फिजिक्स डिपार्टमेंट के निदेशक ली मियाओ कहते हैं कि अगले कुछ हफ्तों तक स्थिर तापमान पर हमने अपने प्रोजेक्ट को चलाना है। 100 सेकंड तक 16 करोड़ डिग्री का तापमान बनाए रखना भी अपने आप में बड़ी सफलता है और इसे स्थिर बनाए रखना है। चीन के अनहुई राज्य में एक रिएक्टर में इस कृत्रिम सूरज को बनाया गया है। इसमें न्यूक्लियर सनलाइन की मदद ली गई है। सामान्य तौर पर इस तकनीक के जरिए हाइड्रोजन बम बनाया जाता है। इसमें गर्म प्लाज्मा को फ्यूज करने के स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड का निर्माण किया जाता है। इसमें अत्यधिक गर्मी पैदा होती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, समाजवादी पार्टी सांसद शफीकुर रहमान बर्क बोले, गिड़गिड़ाकर अल्लाह से माफी मांगो तभी दूर होगा कोरोना। जी हां दोस्तों, अपने विवादित बयानों के लिए हमेशा चर्चा में रहने वाले समाजवादी पार्टी के चर्चित सांसद शफीकुर रहमान बर्क फिर सुर्खियों में है। अब शफीकुर रहमान ने कोरोना महामारी को लेकर विवादित बयान जारी कर दिया है। यूपी की संभल सीट से सांसद शफीकुर रहमान बर्क ने कहा कि कोरोना कोई बीमारी नहीं बल्कि आजाद इलाही है। यह आसमानी आफत दवाओं से नहीं बल्कि रोकर, गिड़गिड़ाकर और अल्लाह से माफी मांगने से ही खत्म होगी। शफीकुर रहमान ने कहा है कि bjp सरकार मुसलमानों की विरोधी है। उसने न केवल शरीयत के साथ छेड़छाड़ की बल्कि लड़कियों को पकड़वाकर बलात्कार करवाया, मुसलमानों के साथ मॉब लिंचिंग जैसी गलतियां की, जिसका खामियाजा सरकार को अब कोरोना के रूप में भुगतना पड़ रहा है। दोस्तों, अपने कट्टरपंथी विचारों के लिए चर्चित रहे सांसद शफीकुर रहमान बर्क इससे पहले भी कई बार विवादित बयान दे चुके हैं। इससे पहले बर्क ने बयान दिया था कि कोरोना बीमारी सिर्फ नमाज पढ़कर गलतियों के लिए माफी मांगने और दुआएं करने से ही खत्म होंगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिका में जो बाइडेन का बड़ा ऐलान, कोरोना वैक्सीन लगवाने वालों को मिलेगी मुफ्त में बियर। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस का कहर दुनिया भर में जारी है। अभी भी हजारों लोगों की इससे जान जा रही है और लाखों लोग कोविड संक्रमित हो रहे हैं। लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो खतरे के बावजूद वैक्सीन लेने से हिचक रहे हैं। यही हाल दोस्तों अमेरिका में भी है। हालांकि अब व्हाइट हाउस ने कहा है कि वह वैक्सीन लगवाने के बदले लोगों को मुफ्त बियर देगी। यह पहल व्हाइट हाउस ने बियर बनाने वाली कंपनी एन्यूसर बुश के साथ मिलकर शुरू की है। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने देश में मंथ ऑफ एक्शन का ऐलान किया। इसका लक्ष्य 4 जुलाई से पहले ज्यादा से ज्यादा नागरिकों को टीका लगवाना है। बाइडेन की योजना है कि स्वतंत्रता दिवस से पहले देश की 70% आबादी को कम से कम टीके की एक खुराक लग जाए। अभी तक अमेरिका की बासठ पॉइंट आठ फीसदी वयस्क आबादी को टीके की कम से कम एक खुराक मिली है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्राइवेसी पॉलिसी पर बवाल के बीच व्हाट्सएप ने जारी की सफाई, कहा प्राइवेसी पर फर्क नहीं पड़ेगा। जी हां दोस्तों, 15 मई से व्हाट्सएप ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी लागू कर दी है। इस पॉलिसी को लेकर विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। प्राइवेसी पॉलिसी का मुद्दा अब दिल्ली हाईकोर्ट तक पहुंच गया है।
दिल्ली हाईकोर्ट में केंद्र सरकार में व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर एक हलफनामा दाखिल किया गया है। इसमें कहा गया है कि व्हाट्सएप अपनी क्षमता का गलत इस्तेमाल कर रहा है और लोगों को नई प्राइवेसी पॉलिसी को मानने के लिए मजबूर कर रहा है। उधर दोस्तों, व्हाट्सएप भी अपनी पॉलिसी को लेकर लगातार सफाई पेश करता आ रहा है। पॉलिसी को लेकर व्हाट्सएप प्रवक्ता की ओर से एक और बयान भी जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि हम भारत सरकार को पहले ही ये आश्वासन दे चुके हैं कि यूजर्स की प्राइवेसी हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता रहेगी। हम एक बार फिर याद दिलाना चाहेंगे कि हाल ही में जो अपडेट हुए हैं, इससे यूजर्स के पर्सनल मैसेज की प्राइवेसी में कोई बदलाव नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आ गया मानसून, केरल को किया तरबतर। मौसम विभाग का अनुमान इस बार 101 प्रतिशत होगी बारिश। जी हां दोस्तों, मानसून ने गुरुवार को केरल में दस्तक दे दी है। इसके सभी मानक पूरे होने के बाद मौसम विभाग ने मानसून के केरल पहुंचने की घोषणा कर दी। इस बार मानसून दो दिन लेट है। दोस्तों, दक्षिण पश्चिमी मानसून के केरल पहुंचने की स्थितियां कुछ दिन पहले ही बनना शुरू हो गई थी। मौसम विभाग का अनुमान है कि इस बार बारिश सामान्य से 101 प्रतिशत होगी। इसके 4 प्रतिशत कम या ज्यादा की गुंजाइश भी रहेगी। केरल के बाद अब मानसून धीरे धीरे दूसरे राज्यों में भी दस्तक देगा। महाराष्ट्र में 10 जून और उत्तर प्रदेश में 22 जून तक मानसून के पहुंचने की उम्मीद है। इससे पहले मानसून ने अंडमान में 21 मई को दस्तक दे दी थी। 27 मई को आधे श्रीलंका और मालदीव को पार करने के बाद मजबूत हवाओं की कमी के चलते सात दिन तक मानसून की उत्तरी सीमा कोमोरिन सागर में ही ठहरी रही। दोस्तों, केरल में पिछले चार दिन से प्री मानसून बारिश जारी है। बुधवार को यहां सैटेलाइट इमेज में तटवर्ती इलाकों और उससे सटे दक्षिण पूर्वी अरब सागर में बादल छाए नजर आए। मौसम विज्ञान विभाग का कहना है कि केरल में बारिश वितरण में बढ़ोतरी हुई। दक्षिणी सागर के निचले स्तरों में पछुआ हवाएं चल रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Gold silver price today, सोना हुआ सस्ता, चांदी के भी गिर रहे दाम, जानिए क्या है आज के ताजा भाव। जी हां दोस्तों, नरम अंतर्राष्ट्रीय रुख के बीच भारत में सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट हुई है। राष्ट्र राजधानी दिल्ली में आज सोना तीन सौ उनचालीस रुपए गिरकर अड़तालीस हजार पांच सौ तीस रुपए प्रति दस ग्राम हो गया। वहीं दोस्तों चांदी की बात की जाए तो चांदी चार सौ पचहत्तर रुपए लुढ़क कर सत्तर हजार सात सौ बहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम पर आ गई है। उधर दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना अठारह सौ तिरानवे डॉलर प्रति औंस जबकि चांदी सत्ताईस पॉइंट उनहत्तर डॉलर प्रति औंस पर सपाट रही। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इसी साल प्राइवेट हो जाएंगे दो सरकारी बैंक, नीति आयोग ने दी फाइनल लिस्ट। जी हां दोस्तों, सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग ने विनिवेश पर बने सचिवों के एक कोर ग्रुप को उन दो बैंकों के नाम सौंप दिए हैं जिन्हें इसी वित्तीय वर्ष में प्राइवेट किया जाना है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस साल अपने बजट भाषण में कहा था कि सरकार चालू वित्त वर्ष में सार्वजनिक क्षेत्र के दो बैंक और एक जनरल insuranse कंपनी का प्राइवेटाइजेशन करेगी। इसके लिए बैंकों के नाम का चयन करने की ज़िम्मेदारी नीति आयोग को दी गई थी। पीटीआई की खबर के मुताबिक नीति आयोग के अधिकारी ने जानकारी दी है कि हमने सचिवों के कोर ग्रुप को बैंकों के नाम की अंतिम सूची दे दी है। हालाँकि अभी बैंक के नाम सामने नहीं आए हैं। कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता वाले सचिवों का कोर ग्रुप इस सूची पर विचार करके इसे मंजूरी के लिए पहले अल्टरनेटिव मैकेनिज्म और उसके बाद कैबिनेट के पास भेजेगा। कैबिनेट की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते हैं। कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद ही इसे लेकर रेगुलेटरी परिवर्तन किए जाएँगे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर। 12 साल बाद बेंजामिन नेतन्याहू का शासन खत्म, नेफ्टाली बेनेट होंगे इजराइल के नए प्रधानमंत्री। जी हाँ दोस्तों, इजराइल में जारी सियासी घमासान के बीच मौजूदा प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू की सरकार का जाना लगभग तय हो गया है। विपक्षी राजनीतिक दलों में गठबंधन को लेकर सहमति बन गई है। समझौते के मुताबिक अब दोनों पार्टी के नेता बारी बारी से प्रधानमंत्री बनेंगे। सबसे पहले दक्षिणपंथी जामिया पार्टी के नेता नेफ्टाली बेनेट प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। वे 2023 तक पीएम बने रहेंगे। फिर येश एडिज पार्टी के येर लेपिड प्रधानमंत्री बनेंगे। मार्च में हुए चुनाव में बेंजामिन नेतन्याहू की पार्टी बहुमत के आंकड़े को नहीं छू पाई थी। उसके बाद से विपक्षी पार्टियों के बीच सत्ता को लेकर घमासान चल रहा था। सबसे बड़ी पार्टी के नेता होने के नाते नेतन्याहू को प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाई गई थी। हालाँकि वे बहुमत साबित नहीं कर पाए थे। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अमेरिका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं अमेरिका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति का नाम तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। और दोस्तों अगर आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लक्की विजेता के रूप में तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।